दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal ने मंगलवार को दिल्ली सरकार द्वारा पेश किए गए बजट पर कहा कि दिल्ली में जब से हमारी सरकार बनी है, तब से बजट सरप्लस में है। उन्होंने कहा कि आज तक दिल्ली के बजट में घाटा नहीं हुआ है। कैग ने भी अपनी रिपोर्ट में कहा है कि दिल्ली अकेला राज्य है जहां सरकार घाटे का नहीं बल्कि सरप्लस में बजट पेश करती है।
ऐसा सोचा जा रहा था कि साल के अंत तक आते आते आ, पता नहीं अगले साल के बजट में हम लोग पिछले साल के मुकाबले बढ़ा पाएंगे कि कम होगा बजट, लेकिन मुझे बेहद खुशी है कि पिछले साल का बजट एस्टीमेट पैंसठ हज़ार करोड़ था और इस साल का बजट एस्टीमेट उनहत्तर हज़ार करोड़ था, जो कि पिछले साल के मुकाबले लगभग छः प्रतिशत ज़्यादा है। तो पिछले साल के मुकाबले बढ़ोतरी हुई है, इतनी कठिन परिस्थितियों के अंदर बढ़ोतरी हुई है। आ, ये मैं इसके लिए दिल्ली के लोगों का खासकर धन्यवाद देना चाहता हूँ, जिन्होंने आ, ये अपनी सरकार के ऊपर भरोसा किया और इतनी कठिन परिस्थितियों के अंदर भी उन्होंने पूरा अपना टैक्स दिया, अपनी जिम्मेदारी पूरी की, जिससे कि सरकार चल रही है और अच्छे से चल रही है। इतनी कठिन परिस्थितियों के बावजूद जितनी भी सरकार की सब्सिडीज थी, जितना सरकार लोगों को अलग-अलग सेक्टर्स में मदद करती थी, वो जारी रही।
केजरीवाल ने कहा कि इस बजट में विजन दिया गया है कि 2048 का ओलंपिक खेल दिल्ली में होना चाहिए। 2048 के ओलंपिक खेलों के लिए दिल्ली आवेदन करेगी। इसके लिए जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर और अन्य ज़रूरत की चीज़ें करनी होंगी वो हम करेंगे।
इस बजट के अंदर विजन दिया गया कि 2048 का ओलंपिक गेम दिल्ली के अंदर होना चाहिए। उसके लिए जो भी करने की जरूरत है उसके लिए दिल्ली बिड करेगा। 2048 के ओलंपिक गेम्स के लिए दिल्ली बिड करेगा। उसके लिए जो भी जरूरत है, जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करने की जरूरत है, जो भी दूसरी चीजें क्रिएट करने की जरूरत है, वो हम करेंगे। तो एक तरह से 2047 का विजन इस बजट के अंदर दिया गया है और हमारी 75 साल की आज़ादी के लिए को मनाने के लिए ढेर सारे कार्यक्रमों का इसके अंदर रूपरेखा तैयार की गई है। हमारे शहीदों को याद किया जाएगा और खासकर शहीद आज़म भगत सिंह और बाबा साहब अंबेडकर के जीवन और उनके संदेश, उनकी लेखनी, उसको जन-जन तक पहुंचाने के लिए ढेरों कार्यक्रम किए जाएंगे, जिसके लिए स्पेशल बजट का प्रावधान किया गया है।
दिल्ली के वित्त मंत्री मनीष सिसोदिया ने विधानसभा में अपना बजट भाषण पेश करते हुए कहा कि दिल्ली सरकार का सपना दिल्ली में ओलंपिक खेलों की मेजबानी करना है। हमने इसके लिए अभी से तैयारी शुरू कर दी है ताकि भविष्य में दिल्ली के ओलंपिक खेलों की मेजबानी का अवसर मिल सके।